नमशकार आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज मैं आपकी सामने एक नई वीडियो लेकर आए जिसमें हम बात करने जा रहे हैं योग क्या है और उसका इतिहास और उसका विकास कैसे हुआ तो उसके बारे में आपको मैं बताने जा रहे हैं तो कृपिया करके वीडियो क और एंड तक जरूर देखिए तो शू करते हैं योग क्या है योग का मतलब क्या है योग शब्द हमारे शंस्कृत भासा का शब्द है जिसका अर्थ होता है मिलन या संयोग जब हमारा किसी के साथ मिलन होता है तो वो है योग जैसे आत्मा का परमात्मा से मिलन होना उसे कह योग और हमारे बहुत सारे ग्रंथ हैं जिसमें योग की अलग अलग परिभाशाएं दी गई हैं तो मैं आपको यहाँ पर दो ग्रंथ हैं उनके परिभाशा बताती हूं योग के बारे में क्या दी गई है भगवत गीता जो हमारी धार में ग्रंथ है जो आजकल बहुत ही महत हो या अलाव हो या आपको गर्मी लगती है या बहुत ज्यादा ठंड लगती है जो भी चीज़ें हमारे शरीर के साथ घटेत होती है जिसमें हम खुश होते हैं दुख होते तो उस इस्थिती में ना जादा दुखी होते जो एक नॉर्मल नीचर होता है उस तरह से रहते तो वो है योग की परिभाशा इसका मतलब है आपको हर इस्तिती में अपने वहवार को सम रखना है आपका जो भाव होना चाहिए वो सम होना चाहिए तो उसे कहते हैं योग भगवत गीता के अनुसार समत्वम योग उचते श्री कृष्ण ने कहाए जब आपकी स्थिती में कोई भी बदलाव हो तो उसमें जो आपका भाव होना चाहिए वो सम होना चाहिए तो उसको कहा गया है समत्वम योग उचते यह है योग की परिभाशा और हमारा दूसरा ग्रंध है योग दर्षन प जब चित की वृत्यों का निरोध हो जाता है तो वो है योग चित की वृत्या मतलब हमारे मन में जो भी विचार आते हैं जब वो रुख जाते हैं एक हमें मोक्ष की प्राप्ति हो जाते हैं मीस हम समाधी की तरफ चले जाते हैं तो उसे कहते हैं योग मीज उसमें हमें कुछ भी विचार नहीं आते हमारे एक सूने विचार हो जाते तो उस इस्तिती को बोलते हैं योग योगस्चित वृत्ती निरोधा योग सूत्र में दिया गया है तो यह इनकी definition है योग की आगे बढ़ते हैं जानते हैं योग का इत्याहस क्या है और उसका विकास कैसे हुआ जानते हैं कुछ ऐसी बातों से कि योग हमारा कितना पुराना है कहा जाता है भारत में जो योग की परंप्रा है वो 5000 वर्ष पुरानी है और भगवान श्रे कृष ने गीता में योग की भी प्रिभाशा दिये पूरा गरंथ आपका योग के उपर है उसमें 18 अध्याय और 700 श्लोक हैं जो योग के बारे में कहते हैं जो ये सिद्ध करते कि हमारा योग कितना पुराना है और भगवत गीता को योग सास्त्र भी कहते हैं हमारे प्राची इनकाल में कुछ ऐसी मुर्तिया मिली है जो योग मुद्रा में ही है दूसरा ये है कि सिंदु घाटी की जो सब्वित्ता है उसका भी संबन्द योग से है हमारे वो दिया जेन धर्म ने भी योग के लिए बहुत सारा कारे क्या उन्होंने भी योग का ग्यान एक दूसरे तक बाटा इससे भी आप पता लगा सकते कि हमारे योग कितना पुराना है और लोगों के अंदर योग के लिए कितनी जादा भावनाई थी, कितना प्यार था और माना जाता है कि जब से हमारी सभ्यताय शुरू ही है तब से योग करते आ रहे हैं लोग और योग विद्या का आदी गुरू, आदी योगी शिप भगवान को ही माना जाता है कहा जाता है कि शिप भगवान ने हिमाले के कांती सरोड जील के तटो पर अपने जो योग की विद्या है वो अपने प्रसित सब्त रिशी को प्रदान की थी इस तरह से योग की विद्या एक दूसरे से तक हम तक पहुँची भगवद गीता भगवत गीता हमारे योग के इतिहास में एहम भूमिका निभाती है भगवत गीता से साफ रूप से पता चलता है कि हमारा जो योग के इतिहास है वो कितना ही प्राचीन है श्री कृष्ण द्वारा अर्जुन को गीता का उब्देश दिया गया था गीता का पूरा सार बताये गए था और उस भगवत गीता में पूरा योग है योग की जानकारियां है योग क्या है योग द्वारा कैसे हमें हमारा जीवन निर्वा करना चाहिए ये सारी बाते पता चलती है तो विशेश रूप से भगवत गीता योग का ही ग्रंद कहा जाता और उसे योग साश्र कहते हैं भगवत गीता में जैसे ज्यान योग भक्ति योग और करम योग को विस्तार रूप से प्रस्तुत किया गया है और भगवत गीता में बड़े पहमाने पर योग शब्का उपियोग होता है और भगवत गीता में योग के तीन प्रमुक प्रकार का परीचे भी दिया गया है जैसे कर्म योग कर्म योग में वेक्ति को अपनी स्थिती के उचित और कर्तवे के अनुसार कर्मों का स्रद्धा पूर्वा निर्वाव करना होता है और भक्ति योग में उनको भक्ति कन्नी होती है भगवत कीतन उन्हें भावनात्मक आच्रन वाले लोगों को सुझाया जाता है जिनको भावनात्मक रूप से स्वतंत्र और भगवान के लिए बहुती जादा निस्ठा भावे उनके लिए भक्ति योग को सुझाया गया है और ग्यान योग जिनको ग्यान के बारे में जादा से जादा जानकारी और ग्यान अर्जन करना है उनके लिए है ग्यान योग इनसे भी पता चलता है कि योग कितना ही पुराना है जो हमारे भगवान श्रेकृष्ण द्वारा गीता में कहा गया है महरिशी पतंजली का नाम क्यों आता है जब भी भी हम योग के तिहास के बारे में बात करते हैं वे थे कौन और उनका क्या संबन था योग के तिहास से जानते हैं योग सूत के रचनाकार माने जाते हैं महरिशी पतंजली उन्होंने योग सूत्र की रचना की थी काशी में इशापूर दूसरी सताबदी में महरिशी पतंजली को शेशनाक का अवतार भी माला जाता है महरिशी पतंजली ने अपने योग सूत्र के माध्यम से उस समय जो भी योग की विद्याती ग्यान था उसको अपने योग सूत्र में इस प्रकार से विवस्तित किया कि जो हमारे लिए आज देन है वो उनको पिता भी कहते हैं योग का वह जनक है हमारे योग के महारिशी पतंजली का जो योग सूत्र है वो हिंदू के छह दर्शनों में से एक है पतंजली जी के बाद अनेक रिश्यों एवं योगा चार्यों ने अच्छी तरह अपने योग को और उसके विकास के लिए काफी योगदान दिया और महारिशी पतंजली के योग का सम्मान प्राचीन काल से अब तक निरंतर होता आ रहा है इन बातों से भी पता चलता है कि हमारा इतिहार जो था योग का बहुती प्राचीन है आधुनिक काल कौन सा काल है कौन सा समय है 1700 से 1900 इश्वी के बीच ही अबधी को आधुनिक काल के रूप में माना जाता है जिसमें ऐसे महान योगाचार्यों का जनम हुआ जिनोंने योग के विकास में अपना बहुत योगदान दिया जैसे रमन महरिषी, राम क्रेश्न परमहंस, परमहंस योगान नद और विवेकान जी आधी ने राज योग के विकास में योगदान दिया राज योग को अस्टांग योग भी कहते जो हमारे प्राचीन काल में महरिषी पतन्जली दौरा दिया गया था उनका जो योग था वो अस्तांग योग था और उसी का जो विस्तार किया विकास किया वो हमारे इन रिश्यो द्वारा भी हुआ है इन महान हस्तियों के उगदेशों से आज योग पूरी दुनिया में फैल चुका है और ऐसी अबदी है जिसमें विदान, भक्तियोग, नात्योग और हट योग पला पूला इनमें इन योग के जो रूप है उनको बढ़ावा मिला और आज का जो समय है जो योग है आज तक हमारे योग का बढ़ावा हुआ और आज हमारे सामने योग का ये रूप आया इस प्रकार से हमारे योग का विकास होता गया जो हमारा योग का विकास हुआ वो एक दूसरे के द्वारा हुआ हमारा जो योग का ग्यान तक वो एक दूसरे से दूसरे को दिया गया फिर आज हम तक पहुचा ये योग का ग्यान और आज हर जगे हमारे योग को हर रूप में देखा जाता है तो इस प्रकार से हमारे योग का विकास्वा और ये था हमारे योग का इतिहास नमस्कार धन्यवाद